कि एसी एश्टी के वो विद्यार्थी जो की बौध भी है लेकिन गरीब होने की वज़े से आगे पढ़ लिक नहीं सकते हायर एजुकेशन नहीं ले पाते बहुत सारा खर्चा है जो नहीं उठा पाते ऐसे विद्यार्थियों के लिए महाराष्ट में एक योजना शुरू की गई योजना का नाम डॉक्टर बाबा साव अम्बेटकर स्वाधार योजना इस योजना के तहत उस विद्यार्थी को साल में 51,000 रुपए दिये जाते हैं ताकि वो अपने वहाँ पर रहने की पुस्तकों की तमाम सारी जो विवस्ताय हैं वो कर सके ताकि वो अगर कोई व प्रवेश्ट ले सके इस योजना की शुरुवात हुई थी 2016-17 में लेकिन शुरुवात के तुरंत बाद ही योजनाओं का क्या हस्र होता है और खास उसे जो S.C.S.T. विद्यार्थियों के लिए जो योजनाय बनती हैं उनके आगे की पढ़ाई के लिए योजनाय बनती है उनी जोजनाओं को इम्प्लिمن्ट करने वाले जो विभाग हैं उनी जोजनाओं की क्या हलत करते हैं किस तरह से उसको बरबात कर देते हैं या किस तरह से उनका लाव सही ढंग से सही समय पर विद्यार्थियों को नहीं देते अगर इसका ओधारण देखना है तो इस वक्त जो है पूने के समाज कल्यान भाग के सामने बैठे इन विद्यार्थि उसे पूछना होगा ये विद्यार्थी बताएंगे किस तरह से चार साल से इन्हें इस योजना का लाव नहीं मिला है जबकि ये 2016-17 में शुरू हुई थी और आज 2023 है और चार साल से इस योजना का लाव को भी ये नहीं मिला है जबकि ये आविदन कर चुके हैं और इस वजह से ये अपने खर्चे जो खासों से जो पढ़ाई एक फ्रकार प्रतार का कर रहा है और इस वजह से वहाँ जाकर इन विद्यार्थियों से बात की दिया नहीं है और इसके कारण यह जो बच्चे है यह बच्चे पीछले चार दिन से अपने हक के लिए लड़ रहे हैं मेरा नाम असमीत अलक्षमन बेडलवार है मैं गर्चोरी डिस्टिक्स से यहां पर पुने में पढ़ने आई थी जैसे कि हम सबको स्वाधार योजना एक स्कीम है जिसमें बाहर से आये स्टूडन को स्कीम की तरफ से पैसे मिलते हैं बट दो साल से किसी भी स्टूडन को पैसे मिले नहीं है क्योंकि उस सब का एक ही कहना है कि फंड ही नहीं है औफिस में जब fund ही नहीं है तो scheme है जो scheme है उसकी तरफ से सब स्टुडन्ट को fund मिलना चाहिए और जब भी पुने आयूकत में जब हम form submit करने जाते है तब वहाँ पे जो officers है जो workers है उनकी employer से वो भी कम है उसकी वज़े से भी problem student को बहुत problem जहलनी पड़ रही है यह सब solve करने के लिए सबी पुने district के सबी student साथ में आकर आयुकत कार्याले के सामने हम यहाँ आंदोलन कर रहे हैं और यह आंदोलन हमारा fourth आंदोलन है इसके पहले भी हम तीन आंदोलन कर चुके हैं फिर भी हमारे problems बिलकुल solve out नहीं हुई इसलिए यह हमें fourth आंदोलन यहाँ पर करना पड़ रहा है लास्ट मन्थ हम मंत्राले में जाके आए हैं वहां पर हमारी भेट CM साब से हो चुकी है उसके बाद हमने सचिल सह को अपने problems बताए अप्लिकेशन भी दी फिर भी वो problem solve out नहीं हुआ है और कारवाही भी नहीं हुई है और यह problem सभी धान रखते हुए हम यह आंदोलन कर रहे हैं हम यहाँ पिछले एक साल से मांग कर रहे हैं हमारी जो स्वादार योजना माराष्ट की साशन जो इंप्लिमेंट करती है उसमें हम सब विद्यार्तियों को बहुत सारे समस्याओं से जुझना पड़ रहे है पिछले एक साल से हम यह चोटी बार आंदोलन कर रहे है तबी भी उसकी दखल या के जो सहाब है जो आयुकत सहाब वो नहीं ले पा रहे हैं जो शाशन निर्ने है इसका स्वाधार योजना का उसमें भी कोई बदलाव नहीं हो रहा है इस और स्टूरंट के खाट जो आकाउंट उस पे इस कीम के जो पैसे है वो एक पिछले दो साल से आनी पार है इस सारी समस्याओं को द्यान में रखते हुए हम स्टूरंट ने पिछले बेमुदत धरने आंदोलन यहाँ पे रखा है और इस आन्दोलन का चौथा दिन है यहाँ पर हमारी मांगे जब तक पूरी नहीं होंगी तब तक हम यहाँ से उठने नहीं माले यह हमने दूर निच्चे किया है दो और कॉंग्रेस की जो आगारी सरकार थी उस वक्त यह योजना शुरू थी और इस वक्त महराष्ट में एक गुट जो की शिवसेना का एक गुट शिंदे गुट और बीजेपी की सरकार है और मुख्यमंती एकनास शिंदे ही खुद इस योजना को समाल रहे याने कि जो समाजी की नियाई भाग है वो उन्हीं के पास है और ये योजना उसी भाग के अंतर गताती है इन विद्यार्थियों ने उनसे मुलाकात करके अपनी सारी व्यथा बताई लेकिन इस वक्त फिर भी ये विद्यार्थी इस योजना से वन्चित हैं हमारी मांगे पुरी करो